इंदौर में होने जा रही टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच के लिए अब मध्य प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन ने तैयारियां तेज कर दी है। चार अक्टूबर को होने वाले इस क्रिकेट मैच के लिए अब की बार MPCA अपने फ्री पासेस को कम करने जा रहा है। एमपी न्यूज के साथ एक्सक्लूसिव बातचीत में MPCA के अध्यक्ष अभिलाष खांडेकर ने साफ कहा है कि मैच के लिए इंदौर शहर भी तैयार है और होलकर स्टेडियम भी तैयार है, लेकिन इस बार मैच देखने के लिए फैंस को टिकट खरीदना होगा, फ्री पास का कोई प्रोविजन नहीं रखा जाएगा। देखिए ये खास बातचीत।
टीम इंडिया का सबसे लकी क्रिकेट डेस्टिनेशन माने जाने वाले मिनी मुंबई इंदौर का होलकर स्टेडियम एक बार फिर सजने संवरने को तैयार है। कारण भी साफ है कि आने वाली चार अक्टूबर को इंदौर में टीम इंडिया और साउथ अफ्रीका की टीमें टी ट्वेंटी मुकाबले में भिड़ने वाली हैं। इसके लिए मध्य प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन कितना तैयार है, तमाम तैयारियों को लेकर बातचीत करेंगे। हमारे साथ लाइव और एक्सक्लूसिव मौजूद हैं MPCA के सम्मानित अध्यक्ष श्री अभिलाष खांडेकर जी। सर, सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है। किस तरह की तैयारियां हैं, मन में जोश उमंग है? हालांकि MPCA तो चौबीस घंटे तीन सौ पैंसठ दिन ही तैयार रहता है, लेकिन इस टी ट्वेंटी मैच के लिए किस तरह की तैयारियां?
निश्चित रूप से <clears throat> टी ट्वेंटी की तैयारियां थोड़ी सी अलग भी होती है, क्योंकि फटाफट क्रिकेट है वो और बहुत ज़्यादा लोग उसमें आना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, और जो स्टेडियम की कैपेसिटी है उसको देखते हुए। लेकिन हम भी काफ़ी उत्साहित हैं क्योंकि दो साल का बीच का ऐसा पीरियड गया जिसके दौरान कोई अंतर्राष्ट्रीय मैच नहीं हुआ था। और वैसे आपको ये बता दूं मैं कि भारत एक ऐसा देश है, क्रिकेट प्लेइंग नेशंस जो हैं, टेस्ट प्लेइंग तो ज़्यादा नहीं है, लेकिन क्रिकेट प्लेइंग नेशंस में सबसे ज़्यादा वेन्यूज़ वहाँ पर है। मतलब धर्मशाला में इतने ऊपर भी वेन्यू है और चंडीगढ़ में भी है, दिल्ली में भी है, पुणे में है, बम्बई में है। बम्बई में तीन चार वेन्यूज़ है, वानखेड़े स्टेडियम है, ब्रेबर्न स्टेडियम है, डी वाई पाटिल स्टेडियम है, या इंदौर में भी आप देखें तो मैचेस जो मिलना है उसका रूटीन जो इंदौर में एक भ्रांति भी है, जिसको मैं आपके इस इंटरव्यू के बहाने दूर भी करना चाहूँ कि कई सारे लोग कहते हैं कि साहब इंदौर को मैच नहीं मिला। तो इंदौर को मैच नहीं मिला मतलब ऐसा है कि यदि इतने सारे स्टेडियम्स और इतने सारे एसोसिएशंस इतने बड़े देश में हैं तो सबको रोटेशन के आधार पे ही बीसीसीआई मैचेस देता है। और किसी के यहाँ पर टी ट्वेंटी की बात है, किसी के यहाँ वनडे इंटरनेशनल है, कहीं पर टेस्ट की संभावनाएं नहीं होती है। अब इंदौर में जैसे आपको याद होगा पिछला टेस्ट जब खेला गया था दो हज़ार उन्नीस बीस में, तब विराट कोहली ने कहा था कि इंदौर सबसे बढ़िया टेस्ट का वेन्यू है। तो निश्चित रूप से मध्य प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन के लिए एक बड़ा सर्टिफिकेट था, क्योंकि हम यहाँ पर जिस तरीके से पेशेवर तरीके से मैचेस को ऑर्गेनाइज करते हैं, अर्थात we are very professional organisation. अब इशू ये उठता है कि हमारी तैयारियाँ क्या है। तो हमको तैयारियाँ क्रिकेट की मैच करने के लिए कभी कोई दिक्कत आई नहीं थी, लेकिन दिक्कत हमको अक्सर आती है वो फ्री पासेस मांगने वालों की, और उसमें सरकारी अधिकारियों का, चाहे वो इंदौर के हो, चाहे भोपाल के हो, चाहे पुलिस के लोग हों, इन लोगों का ज़बरदस्त दबाव हम लोगों पर रहता है। और हमको सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, लोढ़ा कमेटी के जो निर्णय हुए उसके बाद में, कि आप फ्री पासेस किसी को नहीं देंगे, हमारे कोई नहीं, सारे एसोसिएशंस को कहा। तो अब सुप्रीम कोर्ट ने तो ये बोल दिया था और लोढ़ा कमेटी में भी आ गया, उसके बाद में सी ओ ए जो बना उन्होंने भी सब लोगों ने जो गाइडलाइन जारी की थी। मूल बात यह है कि हमारे खुद के अपने मेंबर्स होते हैं, उन मेंबर्स को हम साल भर में कुछ दे नहीं पाते हैं। उन मेंबर्स को मतलब जो MPCA के सवा तीन सौ, साढ़े तीन सौ मेंबर्स हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं, क्लब्स हैं, उन उन लोगों के साथ खेलने वाले जो क्रिकेटर्स हैं, उन लोगों को यदि हम टिकट्स दें या उन लोगों को हम पासेस दें तो वो अलग बात है। लेकिन बहुत सारी अलग-अलग, मैं कुछ नाम नहीं लेना चाहूँगा, बहुत वरिष्ठ संस्थाओं से भी हम लोगों के पास इस तरीके के प्रेशर्स आते हैं कि हमारे को दस पास भिजवाइए, हमारे को बीस पास भिजवाइए, हमारे को पच्चीस पास भिजवाइए। किस लिए भिजवाएँ हम? पिछली बार मेरे को एक पुलिस अधिकारी ने कहा कि मेरे बैचमेट balaghat से आने वाले उनकी पत्नी को मैच देखना है। तो मैंने कहा आपके बैचमेट से हमारा क्या लेना देना है, balaghat से उनकी पत्नी मैच देखने के लिए क्यों आए, टिकट खरीदे। तो मूल बात यह है कि हम लोगों को इस तरीके की जो टेंडेंसी है या प्रवृत्ति है इंदौर में, उसको भी किसी न किसी तरीके से आपके ज़रिए मैं वापस सब क्रिकेट चाहतों को भी बोलना चाहता हूँ, दर्शकों को बोलना चाहता हूँ कि बहुत सारे ऐसे दर्शक भी हैं, अर्थात जो हमारा सत्ताईस से तीस हज़ार का जो हमारा स्टेडियम है, तीस हज़ार तो है नहीं ज़्यादा, लेकिन जो कैपेसिटी है उसमें करीब नब्बे से पचानवे प्रतिशत लोग टिकट खरीद के आते हैं और वो सही क्रिकेट के जिसको कहते हैं प्रेमी हैं, वो अपनी जेब में से पैसा खर्च करते हैं अपने बच्चों के लिए, फैमिली के साथ आते हैं, चार चार पाँच पाँच लोग, और उन लोगों को क्रिकेट देखना चाहिए, न कि बजाय ऐसे लोगों को कि जिन लोगों को, तो उसकी आपने चूँकि आयोजन की क्या तैयारी है, इसलिए मैंने ये छोटा सा जिक्र किया कि आयोजन में हमको सबसे ज़्यादा दिक्कत ये आती है कि सब लोग बड़े-बड़े जो लोग हैं, अलग-अलग जगह पर पावरफुल लोग जो हैं, वो लोग हमसे पासेस मांगते हैं। तो मैं आपके इंटरव्यू के जरिए उनसे विनम्र निवेदन करना चाहूँगा कि यदि हम चौदह चार अक्टूबर की मैच को सफल बनाना है तो हमको इस प्रवृत्ति के ऊपर भी थोड़ा सा नियंत्रण करना पड़ेगा कि हम क्यों फ्री पासेस मांगने जाएं। आप किसी होटल में खाना खाने जाते हो तो वहाँ पर आपको फ्री मिलता है क्या? आपको हवाई जहाज़ में आप ट्रैवल करने जाते हो तो वहाँ पर फ्री मिलता है क्या? आप ट्रेन से यदि कहीं पर ट्रैवल करने जाते हो तो कोई आपका टीसी पहचान का तो आप बिना टिकट के जा सकते हो क्या? तो क्रिकेट की मैचेस में क्यों आते हो? और यदि जो क्रिकेट की मैच देखने के लिए आते हैं वो कबड्डी की मैच या रणजी ट्रॉफी देखने के लिए क्यों नहीं आते हैं? तो ऐसे बहुत सारे इशूज़ हैं, पर मैं उसके ज़्यादा तह में नहीं जाना चाहता हूँ। लेकिन मूल बात यह है कि मध्य प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन को अलग-अलग स्तर पर हमेशा एक अच्छा क्रिकेट एसोसिएशन के रूप में तमगे भी मिले हैं एंड बीसीसीआई भी मानती है। और पिछले दिनों जैसा आपने देखा है कि हमारे क्रिकेटर्स ने भी बहुत ज़बरदस्त अचीवमेंट या सफलता हासिल की रणजी ट्रॉफी जीत कर बेंगलुरु में। तो पहली बार ये हुआ है कि मध्य प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन की नेतृत्व में चंदू पंडित की ट्रेनिंग के अंतर्गत मध्य प्रदेश ने रणजी ट्रॉफी जीती है। ये हमारे लिए बहुत बहुत बड़ी सफलता है। तो इसी की, इसी की जिसको कहते हैं कि इसी की ग्लोरी में, इसी की चमक में हम ये मैच ऑर्गेनाइज करने जा रहे हैं। तो निश्चित रूप से हमारे रणजी ट्रॉफी की टीम के प्लेयर्स को भी एक अच्छा क्रिकेट देखने को मिलेगा, इंदौर के दर्शकों को देखने मिलेगा और हर तरीके से हम ये व्यवस्था करने की कोशिश करेंगे कि जिला प्रशासन के साथ में इस मैच को अच्छे तरीके से आयोजित करें।
सर, क्या वेदर कोई चुनौती रहेगा, क्योंकि क्लाइमेटिक कंडीशंस जो हैं वो मैच का रुख पलट सकती हैं, तो क्या इसके लिए भी कोई आपने वैकल्पिक इंतजाम या कोई तैयारियों में रखा?
अभी आप सोचिए कि जब हमने पाँच दिवसीय रणजी ट्रॉफी जीता तो चौथे दिन वहाँ पर बारिश हो गई थी, तो उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से मैदान को कवर किया और वहाँ पर ऐसी व्यवस्था करी है उन्होंने कि पानी बहुत जल्दी सुखा लेते हैं, निकल जाता है। तो इंटरनेशनल फिक्सचर्स जो रहते हैं जिसमें आईसीसी या बीसीसीआई भी उसमें तो वो भी ध्यान रखते हैं वो कि ऐसे समय में अब, अब अचानक बारिश हो जाए तो एक बार एक एक्स्ट्रा डे भी रखते हैं, तो उस तरीके का भी प्रोविज़न रहता है। तो यदि बारिश होती है तो निश्चित रूप से उसके लिए भी हम लोग तैयार रहेंगे।
बिल्कुल, बिल्कुल। सर, क्राउड मैनेजमेंट एक बड़ा चैलेंज होता है, आपने फ्री पास का तो जिक्र किया, लेकिन इतने बड़े शहर में हम देखने में आता है कि जब होलकर स्टेडियम के इर्द गिर्द लोग जमा हो जाते हैं और प्लेयर्स के आने जाने वाले रास्ते पर भी जो है, रूट पर भी जो है फैंस की तादाद जो है कतारें लगी नज़र आती हैं, तो क्या मानते हैं इस बार ये जो क्रिकेट फीवर है और बढ़ने वाला है, क्योंकि मध्य प्रदेश ने एक इतिहास रचा है, रणजी में एक जो है खिताबी जीत हासिल की।
तो निश्चित रूप से क्राउड मैनेजमेंट के लिए दिक्कतें आती है, लेकिन जिस तरीके से ये स्टेडियम बना है, उसके आर्किटेक्ट्स ने जो बनाया है, तो उसमें बहुत सारे एंट्री और एग्जिट गेट्स हैं और हमको आसपास के जो स्पोर्ट्स एसोसिएशंस हैं, जैसे बास्केटबॉल ट्रस्ट है या टेनिस का जो क्लब है आईटीसी, वो लोग भी हमको पार्किंग के लिए जगह देते हैं, एंट्रीज़ के लिए जगह देते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं इस बहाने कि जब ये चार स्पोर्ट्स एसोसिएशंस को, अर्थात टेबल टेनिस संघ को, बास्केटबॉल को, क्रिकेट को और लॉन टेनिस एसोसिएशंस को ज़मीनें राज्य सरकार ने आज से तीस चालीस साल पहले दी थी, उस समय यहाँ कॉमन पार्किंग के लिए एक बहुत बड़ा पार्किंग लॉट खाली छोड़ा गया था। अनफॉर्चुनेट है कि उसके बाद के प्लानर्स ने या जो शहर को समझने वाले या न समझने वाले अधिकारी लोग थे, वहाँ पे उन्होंने आईडीए की बिल्डिंग बना दी। तो आईडीए की बिल्डिंग आज जहाँ खड़ी है वो कॉमन पार्किंग एरिया था चारों स्पोर्ट्स एसोसिएशंस के लिए, और जो जिन लोगों ने ये लैंड अलॉट करी थी उनको ये, ये उन्होंने भविष्य में ये देखा था कि यहाँ पर यदि बहुत क्राउड आएगा तो निश्चित रूप से आज की तारीख में बहुत वहाँ पर जिसको कहते हैं क्राउड आता है, तो वहाँ पर पार्किंग की व्यवस्था की जगह पर आईडीए ने बिल्डिंग बना दी। तो अब वो किसके डिसीजन रहा, किसका रहा, ये मुझे तो नहीं मालूम है, लेकिन मूल बात यह है कि मेरे पास वो नक्शा है पुराना जिसमें ये पार्किंग का लॉट रखा था उस लोगों के, उस समय का उन लोगों का विजन देखिए कैसा है, जिन्होंने पिचहत्तर छिहत्तर के समय में के, के वर्ष में इस तरीके की प्लानिंग करी थी और 80 के आसपास, 1980 के आसपास इनका आवंटन होना शुरू हो गया था। तो कहने का मतलब ये है कि पार्किंग की और ट्रैफिक मैनेजमेंट के इश्यूज़ तो आते ही हैं, और इंदौर शहर चूँकि उत्सव प्रिय शहर है, इस पे क्रिकेट के अलावा बहुत सारे उत्सव होते हैं, गरबे के दिनों में बहुत सारे गरबे होते हैं, हर जगह पर प्लानिंग की वो है। तो निश्चित रूप से हम हमेशा ये बोलते हैं, और मैं एक पर्यावरण के क्षेत्र में काम करता हूँ, इसलिए ये भी कहना चाहता हूँ कि शहर का जो मास्टर प्लान बनता है, जो आगे बनने जा रहा है, उसमें खुली ज़मीनों का, खुले मैदानों का रहना भी बहुत आवश्यक है, क्योंकि समाज को समय समय पर अलग-अलग उपयोग के लिए खुली ज़मीनों की आवश्यकता पड़ती रहती है। और हम चूँकि पर्यावरण में क्षेत्र में काम भी करते हैं तो मैं खुद अभिलाष खांडेकर के रूप में ये कह सकता हूँ कि यदि बारिश का पानी यदि ज़मीन में नहीं जाएगा तो हमारे ज़मीन में जो एक्वीफर्स होते हैं जो वो तो उसमें पानी नहीं मिलेगा और ग्राउंड वाटर और नीचे जाएगा। और खुली ज़मीन रखना ये पर्यावरण के लिए भी आवश्यक है और शहर की सांस्कृतिक और दूसरी गतिविधियों के भी लिए आवश्यक है। लेकिन आप देखते हो हर जगह जैसे जैसे अब लोगों की जेब में पैसा आने लगा है, शहर बढ़ते जा रहे हैं, गाड़ियों की संख्या बहुत बेतहाशा बढ़ती जा रही है, तो आप एक बाईपास बनाओ, एक रिंग रोड बनाओ, एक मेट्रो ट्रेन लाओ, इससे भी कुछ होने वाला नहीं है, क्योंकि गाड़ियों की संख्या उत्तरोत्तर बढ़ती ही जाएगी। और स्टेडियम जिस तरीके से जहाँ पर स्थित है उसके पास में एक सरकारी स्कूल है, उसमें भी हम व्यवस्था करते हैं पार्किंग की। तो अब ये जो समस्या है वो तो है ही अपनी जगह समस्या, इससे कोई कम नहीं होने वाली। लेकिन पब्लिक ट्रांसपोर्ट या लोगों को पैदल चलना पड़े या टीवी पर लोग मैच देखें, ये भी सारे ऑप्शंस हैं। क्योंकि शहर की हमारी आबादी आज की तारीख में आप ज़्यादा मेरे को बता सकते हो, मैं तो इंदौर में रहता नहीं हूँ, लेकिन 25-30 लाख के आसपास है और हमारा स्टेडियम खूब खींचतान करके सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार लोगों को बिठा सकता है। तो मुश्किल से हम एक प्रतिशत लोगों को हम स्टेडियम में एंट्री दे पाएंगे, इससे ज़्यादा भले। आप कलकत्ता में या अहमदाबाद में भी देख लीजिए, जो बड़े स्टेडियम जहाँ जहाँ एक एक लाख की स्टेडियम की कैपेसिटी है, उन शहरों की पॉपुलेशन हमसे डबल है। तो जहाँ 40-50 लाख, कलकत्ता में तो 1 करोड़ से ज़्यादा लोग रहते हैं, तो वो कितने लोगों को, तो कहने का मतलब ये है कि शहर के सारे क्रिकेट प्रेमियों को हर समय हर मैच देखना संभव नहीं होगा, क्योंकि वो कि कहीं पर विश्व में कहीं पे भी नहीं होता। फुटबॉल के मैचेस में भी नहीं, वर्ल्ड कप फुटबॉल होने जा रहा है कतर जैसे छोटे देश में, वहाँ पर भी अलग-अलग स्टेडियम पर होने जा रहा है। तो हर, हर जो क्रिकेट प्रेमी या फुटबॉल प्रेमी है, जो खेल का प्रेमी है, वो वहाँ पर जाकर मैं, इसीलिए तो टेलीविज़न पर लाइव टेलीकास्ट और आजकल बहुत अच्छा लाइव टेलीकास्ट दिखता है। तो मैं तो लोगों को कहूँगा कि मैंने कई सारे मैचेस स्टेडियम में देखे हैं, तो जो जब हम टीवी पर देखते हैं तो हमको बहुत सारी चीज़ें नई तरीके से देखने को मिलती है। तो इंदौर के उत्साह और इंदौर के जो क्रिकेट प्रेमियों का जो जिसको कहते हैं क्रिकेट के प्रति जो लगाव है, उसका हम स्वागत करते हैं। निश्चित रूप से हम प्रयास करेंगे कि ये मैच को ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज करें।
Sir, in the last being the president of MPCA, किस तरह से क्रिकेटर्स का welcome करेंगे, क्योंकि दोनों ही इंटरनेशनल टीमें जब इंदौर में आएंगी तो इंदौर की एक जो परंपरा है अतिथि देवो भव, जो कि मालवा के कल्चर का एक बहुत अहम पहलू भी माना जाता है, और एक वरिष्ठ पत्रकार होने के साथ साथ आप प्रेसिडेंट भी हैं MPCA के, तो क्या इस बार कुछ अनूठा होने वाला है वेलकमिंग?
देखिए, अनूठा मतलब क्या है कि हमको आईसीसी की गाइडलाइंस हैं, प्लेयर्स की सुरक्षा का ध्यान रखना पड़ता है। पिछले दिनों आपने देखा होगा कि मध्य प्रदेश की जब रणजी ट्रॉफी टीम जब बेंगलोर से इंदौर में उतरी तो उसका भव्य स्वागत हुआ था। तो स्वागत की परंपरा तो इंदौर की है ही, लेकिन साथ-साथ में क्रिकेटर्स की सुरक्षा का भी ध्यान रखना पड़ता है। और जो आईसीसी के और बीसीसीआई के रूल्स है उसमें हम प्लेयर्स को एकदम खुले में कहीं ले नहीं जा सकते, उनका स्वागत तो होगा ही। लेकिन मुझे याद है उन्नीस सौ तिरासी में जो पहला वनडे इंटरनेशनल इंदौर में हुआ था, उन, उन्नीस सौ तिरासी के दिसंबर में, वो वेस्ट इंडीज़ और भारत के बीच में हुआ था और उस समय भारत ने प्रूडेंशियल वर्ल्ड कप कुछ ही महीने पहले इंग्लैंड में जीता था वर्ल्ड कप। तो खूब लोगों को रोज था और उस समय का वो मैच नेहरू स्टेडियम में हुआ था। तो अब नेहरू स्टेडियम बदहाली का शिकार है। मेरे को उसके प्रति उस उस मामले में भी कभी आपसे बात करना है कि एक बहुत अच्छा वेन्यू था, उसको नगर निगम देख नहीं रही है। तो नेहरू स्टेडियम में जो पहला मैच हुआ था वनडे इंटरनेशनल उन्नीस सौ तिरासी में, उस समय भी इतनी सिक्योरिटी वगैरह नहीं थी और क्लाइव लॉयड और बाकी बहुत सारे प्लेयर्स आए थे जिनको हमने बहुत पास से करीब से देखा था और सिक्योरिटी और इस तरीके की बहुत ज़्यादा समस्याएं उस ज़माने में नहीं थी। टेलीविज़न भी बहुत कम दिखाता था मैचेस। लेकिन जैसे जैसे परिस्थितियाँ बदलती गई, जैसे जैसे चुनौतियाँ नहीं आती गई, उस हिसाब से ढलते रहे तो निश्चित रूप से स्वागत तो अच्छा होगा ही, लेकिन वो नियमों के भीतर ही होगा।
बहुत तो देख सकते हैं कि MPCA पूरी तरह से तैयार भी है और इंदौर जो कि क्रिकेट प्रेमियों का एक बड़ा डेस्टिनेशन माना जाता है, यहाँ पर आने वाली 4 अक्टूबर को इंडिया और साउथ अफ्रीका की टीमें भिड़ने वाली हैं और होलकर स्टेडियम अब धीरे-धीरे अपनी रंगत को परवान चढ़ाता है यहाँ पर दिखाई दे रहा है। देखना होगा कि आने वाले दिनों में जैसे जैसे मैच की तारीख करीब आती है तो क्रिकेट फैंस का जो जुनून है वो कैसे सातवें आसमान पर जो है दिखाई देता है। हालांकि MPCA ने बहुत साफ कर दिया है कि इस बार फ्री पासेस का जो प्रोविज़न है उसमें भी बहुत हद तक कटौती दिखाई देगी और सुरक्षा के लिहाज से पूरी तरह से पुख्ता बंदोबस्त जो है इंदौर के होलकर स्टेडियम में किए जा रहे हैं। फिलहाल वीडियो जर्नलिस्ट अरुण यादव के साथ महेंद्र सिंह, MP News Indore.